पुलिस ने जब चांश शुरू की तो पता चला कि आरोपी के पास ब्याश का कारोबार करने का कोई लाइसेंस नहीं है दयाल बंद निवासी सचिन गोरक 40 वर्ष ने रेलवे के करीब 30 करमचारियों को रुपए उधार दे रखे हैं उधार दी गई रकम के एवज में सूध खोर सचिन गोरक कई गुना रुपए इन लोगों से वसूल कर चुका है इसके बात भी और रकम की मांग कर रहा था इन सभी करमचारियों के पास जब नियायाले से वेतन कटोती का नोटिस पहुचा तो सभी ने अपने स्थर पर पता किया तो मालूम चला कि एक पक्षे कारेवाही कराने के लिए सूध खोर सचिन गोरक ने यह सब करवाया है रेलवे के टोपनों तो था तीस करमचारियों का आवेदन मिलने के बाद सीटी कोत वाली थाना पुलिस ने जब सूध खोर सचिन गोरक के घर की तालाशी ली तो इसके यहां से नियायाले की सील कोरेकाद जात पर लोगों के हस्ताक्षर के हुए दस्तावेश तथा अन्यसामगरी पर जांच में यह भी पता चला कि सचिन गोरक के पास ब्याश पर कारोबार करने का कोई लाइसंस भी नहीं है शिकायत करता रेल करमी उसकी हरकतों से तरस्त हो चुके थे शिकायत करताओं को उसने एक करोड रुपे का चुना लगाया है शिकायत पर पुलिस ने आरोपित के घ मामला दर्ज कराया है उसे गिरफतार कर कोट में पेश करने के बाद उसे जेल भीज दिया गया है शिकायत करता रेल करमीयों का आरोप है कि सचीन ने उसके अलावा तीन सो से अधिक रेल करमीयों को बैयाज पर रकम दी थी कोट में मामला दायर कर वह अब तक 10 करोड राजगराना और जोती गार्डन वोल्ड-class catering, centrally air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightening, a perfect venue for wedding, launching and parties, राजगराना और जोती गार्डन आज जोती गार्डन जे बीडी बैंक्वेट एंटर्पाने के लिए बाल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइच, शेर और सब्सक्राइब करें हैन्नेवान